Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके साथ mutton biryani की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। mutton biryani हम बनाएंगे कोलकाता स्टाइल में। कोलकाता की बहुत ही फेमस अरसलान की biryani की रेसिपी हम आपसे यहाँ शेयर करेंगे। कोलकाता में अरसलान की biryani बहुत ही फेमस है। इसमें एक स्पेशलिटी ये है कि इस biryani में आलू पड़ती है और इसका टेस्ट थोड़ा डिफरेंट होता है और साथ ही साथ ये biryani बहुत ही लाइट बनती है। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। कोलकाता की फेमस अरसलान की biryani बनाने के लिए हमें मटन चाहिए होंगे। मटन मैंने एक केजी लिया है और इसके मीडियम साइज़ के पीसेस कटवाए हैं। पांच आलू लिए हैं, आलू भी मीडियम साइज़ के हैं और जितना आपको मटन लेना है उतना ही आपको चावल लेनी है। बासमती राइस लेनी है और ये मैंने एक केजी लिया है और इसे एक घंटे पहले अच्छे से वॉश करके सोक करके रख देना है। चार मीडियम साइज़ की प्याज लेनी है और इसे अच्छे से स्लाइस करके इस तरह से इसे फ्राई कर लेना है और फ्राई करने के बाद इस तरह से इसे फैला के रखना है। और अब हमें एक मसाला तैयार करना है जिसके लिए two tablespoon ginger garlic paste लेना है। सौ ग्राम हमें दही लेनी है। दही बिल्कुल फ्रेश होनी चाहिए, बिल्कुल भी खट्टी नहीं होनी चाहिए। और फिर इसमें हमें फ्राइड अनियन डालनी है, तली हुई प्याज। ये हमने आधी से थोड़ी कम ली है। और अब इसमें one tablespoon Kolkata biryani masala डालना है। Kolkata biryani masala का वीडियो मैंने पहले ही डाल चुका है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। साथ में वन टेबल स्पून देगी लाल मिर्च पाउडर डालना है। नमक आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डालिए। हाफ टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून घर का पिसा हुआ गरम मसाला पाउडर, वन टेबल स्पून केवड़ा वाटर डालना है और साथ में मीठा अतर डालना है। अगर आपके पास मीठा अतर नहीं है तो इसके जगह पे आप फूड एसेंस डाल सकते हैं। क्योंकि हमें अरसलान की biryani बनानी है तो मीठा अतर इसमें डालना मस्ट है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। और अब इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़ा पानी डालेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, इस तरह का ये पेस्ट बनकर तैयार हो जाएगा। और अब हमें क्या करना है, मटन के अंदर ये पेस्ट हम डालेंगे और फिर इस पेस्ट में हम मटन को अच्छे से मिक्स करेंगे अपने हाथों की मदद से। इस तरह से मसालों के साथ हम इस मटन को दो घंटे के लिए मैरिनेशन में छोड़ देंगे ताकि मटन अच्छे से मैरिनेट हो जाए और जब हम मटन कुक करें तो बहुत ही सॉफ्ट और टेंडर मटन बनकर तैयार हो।
आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने मटन को किस तरह से मिक्स किया मसालों में और थोड़ा मसाला मैंने बचा लिया है। इसे दो घंटे के लिए छोड़ देना है और अब हमें आलू लेनी है और इसमें one fourth tablespoon food colour डालना है। ऑरेंज फूड कलर ही लेना है और इसे रब कर देना है आलू के ऊपर अच्छे से, ताकि आलू के ऊपर एक अच्छा सा सैफरन कलर आ जाए। और अब एक कढ़ाई में हमने तेल गरम कर लिया है और इसमें हमें आलू को फ्राई करना है। इस तरह से हम आलू को फ्राई कर लेंगे। आलू को हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पे दो से तीन मिनट ही फ्राई करना है, इससे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। तीन से चार मिनट हो चुके हैं और आलू अच्छे से फ्राई हो चुका है, तो इसे इस टाइम पे हमें निकाल लेना है। और फिर आलू को एक कुकर में ट्रांसफ़र कर लेना है और जो हमने मसाला बचा के रखा था उसे हमें इस आलू में डाल लेना है और फिर इसमें हमें थोड़ा पानी डालना है ताकि आलू में जब हम प्रेशर लगाएं तो ये अच्छे से कुक हो जाए। हम वन टेबल स्पून नमक डाल लेंगे और इसमें हम दो से तीन सीटी लगाएंगे। आलू को हमें ज़्यादा कुक नहीं करना है, इसलिए हमें इसमें बस दो से तीन ही सीटी लगानी है। अब हमें आलू को चेक कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, फोक आलू के अंदर अच्छे से जा रहा है। तो इस टाइम में कुकर से आलू को हमें निकाल लेना है। और अब इसी कुकर में हम मैरिनेट किए हुए मटन को डालेंगे और फिर इसमें हम पाँच से सात सीटी लगाएंगे। गैस की फ्लेम मीडियम टू लो होगी। और साथ में आप इसमें हाफ कप पानी और डाल लीजिए ताकि मटन चिपके नहीं नीचे में। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें हम पाँच से सात सीटी लगाएंगे। मटन कुक होने में ऑलमोस्ट पंद्रह से बीस मिनट लगेगा। तो इसमें अब हम ढक्कन लगा लेंगे और सीटी देने देंगे। मटन कुक होते हुए पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं और इसमें सात सीटी भी लग चुकी है। तो इसे अब हम एक बार चेक कर लेंगे। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मटन अच्छे से कुक हो चुका है। ये देखिए इसके पीसेस किस तरह से आपको दिख रहे हैं, ये अच्छे से गल चुका है। ये देखिए मैं आपको एक पीस तोड़कर दिखाऊंगी, ये कितना अच्छा सॉफ्ट और टेंडर बनकर तैयार हो चुका है। तो अब हमें क्या करना है, मटन के पीस को इसकी ग्रेवी से अलग कर लेनी है और इसकी जो ग्रेवी बची है उसे हमें एक साइड कर लेना है। क्योंकि Kolkata biryani बहुत ही हल्की होती है, बहुत कम मसालों से बनती है, तो इसलिए हमें मटन के पीसेस को अलग कर लेनी है और इसकी ग्रेवी को एक साइड रख लेना है। हमें चावल तैयार करनी है, तो इसके लिए हमें एक बर्तन में पानी ले लेना है और कुछ खड़े गरम मसाले डालने हैं। लौंग, जावित्री, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दालचीनी का टुकड़ा और एक स्टार, और इन सबको डालना है पानी में। और साथ में एक जायफल का टुकड़ा डाल लेना है, इससे चावल में बहुत ही अच्छी सी खुशबू आएगी। और साथ में दो तेज़पत्ता डाल लेंगे और इसे उबलने के लिए हमें छोड़ देना है।
नमक आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने तीन टेबल स्पून नमक डाला है। साथ में इसमें हमें रिफाइंड ऑयल डालनी है, इससे चावल में अच्छी सी शाइनिंग आती है। ये देखिए फ्रेंड्स, पानी में अच्छे से उबाल आ गया है, पानी अच्छे से उबलने लगा है। तो अब इसमें हमें चावल डाल लेना है और चावल को हमें 70 टू 80 परसेंट ही कुक करना है। चावल को हमें कंटिन्यू चलाते रहना है और चेक करते रहना है कि चावल कुक ना हो जाए। और साथ में इसमें वाइट विनेगर डाल लेना है। विनेगर की जगह पे आप नींबू भी डाल सकते हैं। इससे biryani के चावल आपस में चिपकेंगे नहीं, चावल बिल्कुल खिले खिले बनकर तैयार होंगे। biryani के चावल को हमें कंटिन्यूअसली चेक करते रहना है कि चावल हमारा बस 70 टू 80 परसेंट ही कुक हो। तो चावल ऑलमोस्ट कुक हो चुका है तो इस तरह से हमें छान कर biryani के चावल को पानी से अलग कर लेना है। और साथ में जो भी खड़े गरम मसाले आए बीच में, उसे निकाल कर आप एक साइड रख लीजिए। और अब हमें क्या करना है कि हमें मटन की ग्रेवी को इस तरह से छान लेनी है। ये देख सकते हैं, इसमें जो भी अंदर मसाले हैं उसे अलग कर लेना है और इसकी अखनी निकाल कर एक साइड कर लेनी है। ये स्टेप बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इसकी वजह से biryani बहुत ही हल्की बनेगी और मसाले की खुशबू भी बहुत ही हल्की आएगी। मसाले को अच्छे से दबा दबा कर हम प्रेस करेंगे ताकि इसकी जो भी अखनी है, जो भी है वो अंदर से निकल जाए और इसके ऊपर जो बचा हुआ है इसे हमें निकाल कर फेंक देना है। आप देख सकते हैं मसाले की अखनी निकल चुकी है और ये बचा हुआ हम निकाल कर फेंक देंगे। biryani के असेंबलिंग के लिए कुछ इंग्रेडिएंट चाहिए। तली हुई प्याज, मावा, घर का पिसा हुआ गरम मसाला, सूखी हुई गुलाब की पत्तियाँ, देसी घी, kolkata biryani masala और साथ में चाहिए केसर वाला दूध। उसके साथ हमें एक कप सादा दूध चाहिए और साथ में हमें चाहिए मीठा अतर और फिर फूड कलर। दो चम्मच दूध लेना है और इसमें 10 से 15 केसर के धागे डाल लेने हैं और अब सादा दूध लेना है और इसमें दो चम्मच हम डाल लेंगे क्योड़ा वाटर और साथ में दो से तीन ड्रॉप डाल लेना है मीठा अतर का और फिर इसी दूध में हमें डाल लेना है one fourth table spoon food colour, बहुत ही लाइट फूड कलर डालना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये कलर वाला दूध हमारा तैयार हो चुका है। तो चलिए अब हम biryani की असेंबलिंग करेंगे। तो सबसे पहले हमें एक पतीला लेना है और उसमें हमें सारे मटन को डाल लेना है। मटन की लेयर सबसे नीचे जाएगी, इसकी लेयर हमें बीच में नहीं देनी है। कोलकाता स्टाइल biryani बनाने के लिए हमें मटन की बस एक ही लेयर डालनी है और अब ऊपर से हमें आलू डाल लेना है। इस बात का ख्याल रखिए कि आलू को हमेशा मटन के ऊपर ही डालना है और बीच में डालना है। और अब इसके ऊपर हमें तली हुई प्याज डालनी है।
जब भी biryani बनाना हो तो प्याज को आप पहले से फ्राई कर लें, इससे biryani बनाना बहुत ही आसान हो जाता है। अब इसके ऊपर हमें सूखी हुई गुलाब की पत्ती डालनी है। अगर आपके पास सूखी हुई गुलाब की पत्ती नहीं है तो इसकी जगह पे आप रोज़ वाटर भी यूज़ कर सकते हैं। और अब इसके ऊपर हम kolkata biryani masala डालेंगे। Kolkata biryani masala हमें वन टेबल स्पून भर के डालना है। और अब इसके ऊपर हमें मावा डालना है। मावा मैंने 50 ग्राम लिया है। आप kolkata biryani में मावा ज़रूर शामिल कीजिए, इससे biryani का टेस्ट बहुत ही अलग डिफरेंट आएगा। इन सारे इंग्रेडिएंट को डाल लेने के बाद अब हमें इसके ऊपर डालना है ये यखनी, जो मसाले को मैंने छान कर निकाला था, ये अच्छे से डाल लेंगे ताकि जब हम biryani को दम पे रखें तो मटन नीचे से चिपकेगा नहीं। और अब हाफ नींबू लेनी है और इसे स्क्वीज़ कर लेना है। Friends, Kolkata biryani का एक अपना ही टेस्ट होता है, इसका अलग ही फ्लेवर होता है, तो आप ये biryani ज़रूर ट्राई कीजिए। और अब इसके ऊपर हम चावल डाल लेंगे। इस तरह से हमें फैलाकर चावल डालना है। चावल की लेयर अच्छे से मटन के चारों तरफ हमें फैलाकर डाल लेना है। आप देख सकते हैं इस तरह से चावल को अच्छे से फैलाना है और थोड़ा चावल हमें बचाकर अलग रख लेना है। अब इस लेयर के ऊपर हमें थोड़ा और kolkata biryani masala अच्छे से स्प्रिंकल कर लेना है चारों तरफ से। kolkata biryani मसाले के साथ हम इसमें घर का पिसा हुआ गरम मसाला भी डालेंगे। घर का पिसा हुआ गरम मसाला बस हाफ टेबल स्पून ही यूज़ करना है। इन गरम मसाले से इतनी अच्छी खुशबू आएगी biryani में कि मैं क्या बताऊं आपसे। और अब इसके ऊपर हमें मावा डाल लेना है। मावा मैंने थोड़ा बचा लिया था, ये हमें चारों तरफ अच्छे से फैलाकर डाल लेना है। और अब इसके ऊपर हमें केसर वाला दूध डाल लेना है चारों तरफ फैला फैला कर, ताकि केसर वाले दूध का टेस्ट चारों तरफ आ जाए। केसर वाला दूध डालने से biryani में बहुत ही अच्छी सी खुशबू आएगी। और अब इसी के साथ हमें सादा दूध डाल लेना है, जिसमें हमने फूड कलर और क्योड़ा वाटर मिलाया था। इन सारी चीज़ों को डाल लेने के बाद अब इसके ऊपर हमें बचा हुआ चावल डाल लेना है। चावल को अच्छे से फैलाकर डाल लेने के बाद अब इसके ऊपर हमें देसी घी ऐड करना है। देसी घी इसमें कम से कम 100 ग्राम जाएगा, या आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जब भी biryani बनाइए तो देसी घी ही शामिल कीजिए, इससे बहुत ही अच्छी सी खुशबू आएगी biryani में। और एक से दो ड्रॉप और इसमें हम डाल देंगे मीठा अतर का। और फिर इसके ऊपर हमें तली हुई प्याज और डाल लेनी है। और इस तरह स्टेप वाइज स्टेप हमारी biryani की लेयरिंग हो चुकी है। अब हमें क्या करना है, आटा लेना है और आटा को इस तरह से चारों तरफ हम पतीले के कोनों पर लगा देंगे।
पतीले के चारों तरफ आटा लगा देने के बाद हमें ढक्कन से सील कर देना है। आप चाहें तो फॉयल पेपर से भी रैप करके इसे दम लगा सकते हैं। इसे सील कर लेने के बाद चलिए अब इसे हमें गैस पे डाल लेना है। गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर देनी है और इसे हमें 15 मिनट तक दम पे ऐसे ही छोड़ देना है। 15 से 20 मिनट हो चुके हैं, तो चलिए एक बार हम चेक कर लेते हैं biryani हमारी कैसी बनी। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं biryani का टेक्सचर कितना खिला खिला biryani बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, क्या ज़बरदस्त mutton biryani बनकर हमारी तैयार हो चुकी है। क्या बेहतरीन सी खुशबू आ रही है। आप biryani का चावल देख सकते हैं कितना खिला खिला और परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। फ्रेंड्स, ये perfect Kolkata style mutton biryani बनकर तैयार हो चुकी है। तो आप मेरे इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइए आपकी mutton biryani कैसी बनकर तैयार हुई। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं हम आपसे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए।